रिकॉर्ड करेगा रिकॉर्ड हो रहा है सब कुछ।
कुट खा लेगी।
मेरा तो ऑफ़िस है मैं Hello everyone welcome to Comedylicious and आज की वीडियो है ऑल अबाउट दिवाली दिवाली दिवाली। तो चलिए देखते हैं। दिवाली की सफ़ाई हमने स्टार्ट करी है सबसे पहले खिड़कियों से, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा धूल, मिट्टी और गंदगी जमी थी और इसको साफ़ करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था। फिर, फिर भी मेरे पति की कड़ी मेहनत से हम इसको साफ़ करने में सक्सेसफुल रहे। और पूरा घर तो डीप क्लीन करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि अभी हम सिर्फ़ तीन महीने पहले इस घर में शिफ्ट हुए हैं तो बाकी हमने डीप क्लीन कर ली थी। बट सिर्फ खिड़कियाँ, दरवाजे, यही चीज़ बची थी और ग्लासेस इसके बचे हुए थे। तो हर कोने कोने में जाके सफाई करी है, मतलब कोई भी धूल का कण दिखा नहीं एटलीस्ट उस दिन तो। अगला काम था हमारा पर्दे धोने का, जिसमें से कुछ पर्दे तो हमने मशीन में धो लिए थे, कुछ ये थोड़े डेलिकेट पर्दे थे इसलिए हमने इसको हैंड वॉश किया है। और
सारा इजी काम मेरे पति ने कर लिया है और सारा मुश्किल काम मुझे करना है सफ़ाई का। और अभी शाम के सात बज रहे हैं, ऑफ़िस ख़त्म होने के बाद मैंने ये काम करना स्टार्ट किया है। ये स्पेशली मैंने अपने बॉस के लिए मेंशन किया है कि शाम के सात बज रहे हैं।
पर्दे धोने के बाद पर्दों को टांगना भी एक टास्क होता है, क्योंकि इतना स्पेस नहीं होता कि आप हर पर्दा एक खुला खुला फैला के टांगोगे। आपको पहले पर्दे की तह लगानी होती है एंड then उसको फिर देसी तरीके से उसको छिड़कना होता है। तो पहले मैं सोचती थी छिड़काव हम क्यों करते हैं, बट बाद में इसका पता चला कि इसको करने से ना आपको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगले दिन मॉर्निंग में हमको फिर ग्लासेस हमने साफ़ किए हैं। तो सुबह मेरे हस्बैंड सफाई करते हैं एंड शाम को मैं, क्योंकि हमारा बिल्कुल ऑफिस टाइमिंग बिल्कुल अपोजिट रहता है, तो सुबह के टाइम पे वो फ्री होते हैं एंड शाम के टाइम में मैं फ्री होती हूँ। तो इस तरीके से हमने अपने काम को बांट दिया था कि आधा काम वो करेंगे एंड आधा काम मैं। एंड ये अभी तक पूरे घर की हालत है, इस तरीके से घर पूरा फैला हुआ है। मीनवाइल पर्दे सूख चुके थे और फिर हमने पर्दे लगाए।
रिकॉर्ड हो रहा है सब कुछ।
कुट खा लेगी।
ऐसे पंगे लेने में मुझे बड़ा मज़ा आता है।
मेरा तो ऑफ़िस है मैं
ही is expecting कि मैं हेल्प करवाऊंगी, बट मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं हुआ। मेरे सैटरडे संडे वर्किंग थे, तो सिर्फ दिवाली से पहले जो दो सैटरडे संडे थे सिर्फ उसमें छुट्टी मिली है, बाकी पूरा महीना मेरा वर्किंग था। तेईस तारीख को धनतेरस के दिन हमारे घर पे ये मंदिर डिलीवर हुआ। हमने बहुत पहले मंगाया था, बट आज के दिन आया तो बड़ा शुभ दिन ये मंदिर आया। एंड मंदिर तो मुझे बहुत क्यूट दिख रहा है क्योंकि ये वाइट कलर का है। मुझे वाइट कलर का जो फर्नीचर होता है ना वो बहुत क्यूट लगता है। आप बताना आपको ये मंदिर कैसा लगा। एंड मैं इसको फाइनल करने से पहले इसकी हर कोने कोने की बारीकी से जांच कर रही कर रही थी, जिसमें मैंने इसके ड्रॉर्स देखे, कहीं से पेंट तो नहीं निकला, कहीं से टूटा तो नहीं हुआ, क्योंकि मंदिर यार टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। कितने भी मॉडर्न हो जाओ बट मंदिर तो यार मंदिर ही होता है ना, मतलब सेंटिमेंटल्स आ ही जाते हैं वहाँ पर। उसके बाद हमने थोड़ा बहुत घर को सजाया, जिसमें सबसे पहले हमने सोफ़े के कवर चेंज किए, ये कवर फाइनली एक ऐसा कवर मिला जो हमारे सोफ़े से, सोफ़े के कलर को मैच कर रहा है। तो बट ये इसका थोड़ा साइज़ बड़ा था तो हमने सोचा कि चलो इसको एडजस्ट कर लेते हैं मतलब थोड़ा सा मोड़ मार के इसको फिट करवा लेंगे बट क्योंकि दूसरा मिलना तो अभी नामुमकिन था। एंड अब बारी आती है सोफ़े के चेयर्स की। इसके लिए भी हमने सेम कपड़ा मंगाया है एंड वो भी साइज़ में बहुत बड़ा था ऑलमोस्ट डबल है तो हमने इसको ऑलमोस्ट हाफ़ फोल्ड किया है। एंड ये है इसका फाइनल लुक कैसा लग रहा है? एंड उसके बाद बारी आती है टेबल कवर की। ये एक्चुअली टेबल कवर नहीं है, ये सोफ़ा थ्रो था बट हमने इसको टेबल कवर के लिए यूज़ करा क्योंकि इसका कपड़ा हमें बहुत अच्छा लगा था और सोफ़े में ये इतना अच्छा नहीं लग रहा था। ये प्योर खादी कॉटन कपड़ा है। इसमें थोड़ा सा ये डल है, इसमें शाइनिंग नहीं है तो उसमें शाइनिंग ऐड करने के लिए हमने इसके ऊपर प्लास्टिक कवर ऐड कर दिया, जिससे ये थोड़ा सा ग्लॉसी लुक आ रहा है इसका। और ये वीडियो में इतना अच्छा नहीं लग रहा बट एक्चुअल में ये लग रहा था अच्छा। और उसके साथ ही हम दो कोस्टर रख दिए हैं यहाँ पर कुछ भी गर्म सामान इसके ऊपर रखने के लिए। खाली वॉल अच्छी नहीं लगती है तो हमने इस वॉल में ड्रीम कैचर ऐड कर दिया है। दूसरी वॉल में हमने सीनरी ऐड कर दी है एंड उसके अलावा एक छोटी सी सीनरी जो मेरी फेवरेट है बचपन से सेवन हॉर्सेस सीनरी वो ऐड कर दी है। एंड फाइनल लुक कुछ इस तरीके से लगता है घर का। एंड हॉल में साइड में ही एक बेड है जिसमें हमने ये वाली चादर बिछाई है। कैसी लगी आपको बताना ज़रा। ये मैंने अपने रूम्स के लिए कुछ सैंपल फ्रिल्स बनवाई थी सिर्फ टेस्ट करने के लिए कि कैसा लगता है। अच्छी लगी तो मैं उसको और बनवाऊंगी। एंड ये मुझे अच्छी लग रही हैं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ कि मुझे कौन से कलर की फ्रिल्स बनवानी चाहिए दूसरी। घर का डेकोर होने के बाद हमने बाहर कुछ डेकोर किया दरवाजे पर। एंड ये आम के पत्ते की माला मैंने ही बनाई है। एंड ये रंगोली देख रहे हो आप? नहीं नहीं, ये मैंने नहीं बनाई है, ये हमारी पड़ोसियों की रंगोली है। इनकी रंगोली देखने के बाद मैंने अपनी रंगोली बाहर नहीं बनाई, घर के अंदर ही बना ली है। एंड छोटी दिवाली के दिन हमारी सोसाइटी पे डीजे पार्टी थी और डीजे लगा हो हम ना जाएं ऐसे तो हो ही नहीं सकता, तो वहाँ पर बहुत डांस किया, बहुत मज़े किए। एंड इसके बाद हमने थोड़ा सी अपनी क्रिएटिविटी दिखाई बैकग्राउंड बनाने के लिए। उसके लिए हमने लिया एक वाइट कपड़ा, ट्रांसपेरेंट था ये, एंड थोड़ी सी ली मैपल लीव्स जो कि बारह का स्टैंड्स थी।
And the final look is
तो ये बैकग्राउंड बहुत अच्छा लग रहा था मुझे एंड वीडियो में तो ये बैकग्राउंड और अच्छा लग रहा था। तो मेरा काम हो गया आज का। इसके बाद हमने सोचा थोड़ी सी रंगोली भी बना लें यार, जब इतना कुछ कर रहे हैं तो। रंगोली में हम दोनों ही दोनों बिल्कुल नौ सिखिए हैं और ट्राई कर रहे हैं, चलो इस बार अच्छे से कलर वलर ला के देखते हैं कितनी अच्छी रंगोली बनती है हमसे। हमने चूज़ किया था ये वाला डिज़ाइन कि ये वाला डिज़ाइन बना के देखेंगे कैसा लगता है। एक घंटे में हम सिर्फ दिया बना पाए हैं और हमें नहीं लगता कि इसके आगे हम कुछ और बना पाएंगे। एंड ये हमारी रंगोली का फाइनल लुक है। हमें तो ये रंगोली बहुत अच्छी लगी क्योंकि हमें एक गोला बनाना भी नहीं आता है और फिर ये रंगोली बनाना तो बहुत बड़ी बात है। आप बताना आपको कैसी लगी रंगोली। लास्ट में मैंने अपनी एक पिक ले ली यार, एटलीस्ट दिवाली वाले दिन कुछ तो पिक लूँ अपनी, बस यही ले पाई। उसके बाद हम थक गए, पूजा करी हमने and that's it. Thank you so much for watching and मेरी रंगोली के लिए कमेंट ज़रूर कर देना।